दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं सबसे ज़्यादा खाया जाने वाला स्नैक, वो है समोसा। तो आज मैं आपको बनाना सिखाऊँगी आप एक परफेक्ट समोसा कैसे बना सकते हैं और इसके साथ साथ कुछ ट्रिक्स हैं जिससे आप एकदम परफेक्ट वाला समोसा, एकदम खस्ता करारा समोसा बना सकते हैं घर पर, वो भी बहुत आसानी से मिनटों में। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे दो कप मैदा ले ली है और वज़न के हिसाब से ये करीबन 200 ग्राम मैदा है। तो यहाँ पे मैं एक छोटा चम्मच अजवाइन और एक छोटा चम्मच नमक डाल देती हूँ और इसको हम अच्छे से मिला लेते हैं दोस्तों। और अब एक छोटा सा ऐसा कुआँ जैसा आप बना लें और यहाँ पे मैं गरम वाला ऑयल डाल रही हूँ छः चम्मच। देखिए आप छः चम्मच भर के मैं यहाँ पे ऑयल डाल रही हूँ, तो इसका रेशो आप ध्यान रखें। और इसको मैं अच्छे से चला लेती हूँ, अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ, लेकिन ये तेल गरम है दोस्तों, इसलिए हाथ का बिल्कुल ध्यान रखें। तो ये देखिए मैं यहाँ पे इसको अच्छे से मसल मसल के मिक्स कर रही हूँ दोस्तों। एक भुरभुरा जैसा टेक्सचर आ जाना चाहिए यहाँ पे। तो ये लीजिए मैं यहाँ पे मिक्स कर रही हूँ। यहाँ पे एक टिप आती है दोस्तों जो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। जब आप इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ना, तो यहाँ पे जो मैदा है इस तरीके से लड्डू जैसा टेक्सचर आना चाहिए, मतलब गांठ बंध जाए इतना टेक्सचर आना चाहिए। अगर आप ये नहीं बनता है ना दोस्तों, तो आप इसमें थोड़ा सा ऑयल गर्म करके और ऐड कर दीजिए, लेकिन ये कुछ इस तरीके से भुरभुरा होना चाहिए। तो बस अब मैं यहाँ पे वन फोर्थ कप पानी से यहाँ पे इसको मांड लूँगी और इसका आटा हमने थोड़ा सा टाइट मारना है, यहाँ पे बिल्कुल भी ढीला नहीं देना है, बिल्कुल टाइट टाइट सा आटा यहाँ पे मारना है आपको और इसको खूब अच्छे से मांडना है। ऐसा ना हो कि एकदम से टाइट आटा मांड के आपने छोड़ देना है, वो नहीं, लेकिन बहुत अच्छे तरीके से इसको आटा लगाइए। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे टाइट आटा गूंदा है और इसको मैं बहुत अच्छे से इस तरीके से मांड लिया है। तो बस एक सार करके मैं यहाँ पे इसको रख देती हूँ इस तरीके से और ऊपर से मैं थोड़ा ऑयल लगा देती हूँ ताकि जो सूखने की जो परत जम जाती है ना वो ना लगे। आप चाहें तो यहाँ पे गीला कपड़ा लगा सकते हैं या फिर इसको ढक के तब तक छोड़ दीजिए। तो यहाँ पे दूसरा स्टेप आता है कि जो समोसे के आलू होते हैं वो कैसे होते हैं। समोसे के आलू का मसाला बनाने के लिए एक चम्मच मैंने यहाँ पे जीरा डाल दिया है, एक चम्मच यहाँ पे मैंने डाली है सौंफ, दो चम्मच मैंने यहाँ धनिया का पाउडर डाला है। दोस्तों अगर आपके पास धनिया साबुत हो तो आप वो भी डाल सकते हैं, मैंने यहाँ पे पाउडर फॉर्म डाला है। साथ ही में यहाँ पे रेड चिली पाउडर डाल दिया है। चाहें तो आप अगर ज़्यादा तीखा खाते हैं तो आप तीखा डाल सकते हैं और ज़्यादा। और यहाँ पे आधा चम्मच मैंने हल्दी ऐड कर दी है।
और इसके साथ साथ मैं यहाँ पे काली मिर्ची भी डाल रही हूँ, आधी छोटी चम्मच या एक जो छोटा चम्मच होता है आप वो डाल दीजिए क्योंकि फ्लेवर बहुत अच्छा आने वाला है। साथ ही साथ यहाँ पे मैं अमचूर का इस्तेमाल कर रही हूँ, एक छोटा चम्मच। और इसके बाद मैं यहाँ पे डाल देती हूँ कसूरी मेथी। तो यहाँ पे एक चम्मच भर के आप कसूरी मेथी ऐड कर दें और यहाँ पे मैंने एक चम्मच भर के ही नमक ऐड कर दिया है, चाहे तो आप बाद में एडजस्ट भी कर सकते हैं। तो बस इन सब चीज़ों को आप मसाला पीस लें और ये तैयार हो गया हमारा समोसे के आलू का मसाला। इसके साथ साथ मैं यहाँ पे बाद में डाल देती हूँ अदरक और थोड़ा मोटा अदरक का टुकड़ा आप इसमें ऐड कर दें और दो से तीन यहाँ पे हरी मिर्ची आप इसमें ऐड कर दें। अगर तीखी ज़्यादा है तो थोड़ी कम ऐड करें, अगर तीखी नहीं है तो थोड़ी ज़्यादा भी कर सकते हैं। इन सबको पीसने के बाद ये मसाला, ये देखिए कुछ इस तरीके से हो जाएगा। ये मसाला एकदम रेडी हो गया है हमारे आलू के लिए। एकदम परफेक्ट मसाला है दोस्तों, यही मसाला होता है जो मार्केट में समोसे होते हैं ना, वो यही मसाले के साथ बनते हैं। तो अब एक पैन को हम गरम कर लेते हैं और इसमें तीन चम्मच ऑयल गरम कर लेते हैं। जब ये ऑयल थोड़ा गर्म हो जाए, अभी अभी जो हमने मसाला भूना है, पीसा है, वो मैं इसमें ऐड कर देती हूँ। ऐड करने के बाद थोड़ा सा गैस आपको स्लो करनी होगी, वरना मसाला जल्दी से जल जाता है। इसलिए गैस को आप स्लो कर दें बिल्कुल कम आंच पे, या अगर तेल ज़्यादा गर्म हो गया है तो गैस को आप बंद कर सकते हैं। तो बस हमें यहाँ पे मसाला भूनना है। लगभग लगभग एक मिनट तक मैंने यहाँ पे मसाला भूना है और बीच में तो मैंने गैस बंद भी कर दी थी ताकि ये मसाला जलने ना पाए। तो ये देखिए अच्छे से मसाला भुन गया है और अब मैं यहाँ पे आधा किलो बॉईल किए हुए और छीले हुए आलू डाल रही हूँ। तो यहाँ मैंने आधा किलो जो आलू हैं वो मैं इसमें डाल देती हूँ। आप इनको चाहें तो बहुत अच्छे से मैश कर सकते हैं या थोड़ा दरदरा भी छोड़ सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे थोड़ा सा मतलब दरदरा छोड़ा है, लेकिन काफ़ी हद तक आलू मैश थे, मतलब एटी परसेंट आलू मैश ही था और जो नहीं था वो मैंने चम्मच से इस तरीके से दबा दबा के मैश कर लिया है। तो ये लीजिए हमारे जो समोसे के आलू हैं वो रेडी हो गए और आप गैस से हटा सकते हैं इनको और अच्छे से मिक्स कर सकते हैं। साथ ही साथ ऊपर से मैंने यहाँ पे हरा धनिया इस तरीके से डाल दिया है काट के। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर नहीं खाते हैं आप तो नहीं डालिए। और बस इसको आपको अच्छे से मिलाना है। यहाँ पे आप नमक मिर्ची वगैरह एडजस्ट कर सकते हैं आलूओं में, लेकिन मुझे ज़रूरत नहीं पड़ी इसलिए मैंने ऐड नहीं किया है। तो बस ये देखिए आलू हमारे तैयार हो गए समोसे में जाने के लिए। अब चलते हैं हम यहाँ पे आटे की तरफ। ये देखिए आटा एकदम सॉफ्ट हो गया है और ज़्यादा अच्छे से सेट भी हो गया है। थोड़ा सा इसको मांडते हैं और इसके बाद इसकी लोइयाँ काटनी शुरू करते हैं।
तो ये लीजिए, मैंने यहाँ पे इस तरीके से लोई काट ली है और बिल्कुल इसी तरीके से आपको और लोइयाँ भी काट लेनी है। तो ये लीजिए, मैं यहाँ पे एक बोर्ड पे डाल देती हूँ इसको। अब हम इसको बेलेंगे। बेलने के लिए यहाँ पे आप ऑयल का इस्तेमाल करेंगे। तो चलिए स्टेप हम ले लेते हैं एक और। यहाँ पे आपको बेलना है, गोल नहीं बेलना है, लेकिन थोड़ा सा लंबाई में बेलना है इस तरीके से। आप देख पा रहे हैं, और ज़्यादा मोटा भी ना हो और ज़्यादा पतला भी ना हो, बिल्कुल परफेक्ट शेप होनी चाहिए। और इस तरीके से ये देखिए, एक बारी में दो समोसे बनेंगे। इसीलिए मैंने आपको बोला था थोड़ा सा लंबा बेलिए। तो बस जब ये हो जाए, यहाँ पे एजेस पे हम पानी लगा लेते हैं और इसको हम फ़ोल्ड करना शुरू करते हैं। तो दोस्तों, समोसा फ़ोल्ड करने की बहुत सारी टेक्निक्स होती हैं। जो बिगनर्स होते हैं उनसे नहीं हो पाता है, वो फैल जाता है। तो ये वीडियो शायद आपको बहुत हेल्पफुल लगे क्योंकि इसमें सारे मैंने ट्रिक्स बताए हैं ताकि ये आटा ना फैले और आप अच्छे से इसको भर सकें। तो ये आपकी मर्ज़ी है, यहाँ पे आपको आलू कितना भरना है। मैंने तो खूब दबा के आलू भरे थे। और इस तरीके से एक फ़ोल्ड कर दीजिए, एक ये देखिए, एक इस तरीके से फ़ोल्ड कर देंगे। इससे क्या होता है, आलू जब फूलता है, जब फ्राई करेंगे ना, फूलेगा जब, तो ये फटेगा नहीं, है ना। इसके जो एजेस हैं ये खुलेंगे नहीं, ये फटेंगे नहीं, इसीलिए हम यहाँ पे फोल्ड लगाते हैं। तो बस मैंने इस तरीके से एजेस को थोड़ा और शार्प कर देती हूँ और इसको बिठा लेती हूँ। तो चलिए एक स्टेप मैं आपको बताती हूँ, एक इंपॉर्टेंट स्टेप। आप जब इस तरीके से पानी लगा के इस समोसे को फोल्ड करें तो आपको दो उंगलियों के बीच में इस तरीके से पकड़ना है इसको, और आलू को हम अब आलू को शेप दे देते हैं तिकोनी वाली, क्योंकि ये अल्टीमेटली अंदर ही तो जाना तिकोने वाले हिस्से पे, वरना वो रह जाएगा। इसीलिए तिकोने वाले हिस्से के लिए हमने थोड़ा उसको शेप दे दी और इसके अंदर सीधा सीधा आलू भर दिया। है ना मज़ेदार, बिल्कुल बहुत आसानी से। और बाकी जो है आपको इस तरीके से भर देना है, तो ये एकदम वही शेप ले लेगा जो आपके समोसे की है और समोसा कोने तक अच्छे से भरा मिलेगा। तो बस एक मैंने यहाँ पे इस तरीके से फोल्ड लगा लिया और अब हम इसको पानी लगा के फोल्ड करना शुरू करते हैं। इस तरीके से क्लोज़ कर दीजिए और जो इसके एजेस हैं ना दोस्तों, इसको आप बहुत अच्छे से दबाइए, बहुत पतला सा कर लीजिए, बिल्कुल दबा दबा के, ताकि ये जो है बिल्कुल क्रिस्पी हो जाए। जब हम फ्राई करें ना तो वो लास्ट का जो क्रिस्पीनेस आती है वो आ जाए। तो लीजिए हमारे समोसा हो गया तैयार। इसी तरीके से मैंने बाकी सारे समोसे तैयार करे हैं दोस्तों, बिल्कुल यही मेथड से। ये देखिए इतने पोर्शन में दस समोसे तैयार हो गए, वो भी इतनी जल्दी से।
तो चलिए मैं आपको आगे बताती हूँ, इसका एक ट्रिक होती है कि समोसे वाले समोसे कैसे तलते हैं। इसके लिए यहाँ पे आपको ऑयल गरम करना है, मतलब रिफाइंड ऑयल है उसको आप गरम करना है, लेकिन इतना गरम नहीं करना है। समोसे आप देख रहे हैं मैं डाल रही हूँ, वो नीचे बैठ रहे हैं। बस रिफाइंड ऑयल इतना गर्म है, बिल्कुल हल्का सा गर्म है कि आप उंगली भी डाल सकें, लेकिन जलेगी नहीं। तो लीजिए मैंने यहाँ पे पाँच छः समोसे एक बारी में इसमें ऐड कर दिए हैं। और इसके बाद आपको क्या करना है, इस तरीके से वेट करना है ताकि तेल गर्म हो। और जब थोड़ा तेल गर्म होगा, ये देखिए आप पलटने का होता है कि हम पलटेंगे कैसे। जब ये ऊपर की सतह थोड़ी इस तरीके से हो जाएगी, पकी पकी सी नज़र आएगी, इसका मतलब आपके समोसे पलटने के लिए एकदम तैयार हैं। अब आपको अल्टी पल्टी करके ही इसको सेकना है। जो ऑयल है आपको इस तरीके से ऊपर लाना है और इसको सेकते जाना है। और जब ये अच्छे से सिक जाएंगे दोस्तों, मीडियम आंच पे अच्छे से जब सेक सेक लें आप इसे, तो बस इसको निकाल लीजिए और आपके समोसे हो गए एकदम से तैयार। बिल्कुल इवन कुकिंग हुई है दोस्तों, बिल्कुल बढ़िया। और इन समोसों में फुटकियाँ भी नहीं पड़ी हैं, आप देख रहे हैं बिल्कुल फुटकी नहीं है इसके अंदर। और एकदम बाज़ार जैसे समोसे बने हैं, देखने में तो बहुत ज़्यादा यमी भी लग रहे हैं। तो ये देखिए एकदम फुटकी भी नहीं है और समोसा एकदम परफेक्ट बना है। तो तोड़ के मैं दिखाती हूँ, वाओ, अंदर से ना आलू बहुत टेस्टी बना था, बिल्कुल मार्केट जैसा बना है जैसे मार्केट से लेके आते हैं। तो बस हरी चटनी के साथ इसको सर्व करें और आप इसे कभी भी बना सकते हैं, यकीन मानिए एकदम मार्केट जैसे बनेंगे। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइए और चैनल को subscribe ज़रूर करें।